इस प्रोग्राम इस स्पॉंसर्ट बाइ रविलनाथ टेकोर यूनिवर्सिटी भोपाल और आइसिक ग्रूप यूनिवर्सिटी नवसकार मैं उन्राग आप देख रहे हैं बेबाग बात आज बात कॉंगरेस की कॉंगरेस एक और भारा जोड़ो यातरा निकालने जा रही है महीं कॉंगरेस के बड़े नेता कॉंगरेस छोड़ो की बात कर रहे है कॉंगरेस के गुलाम नभी आजाद अब कॉंगरेस से आजाद हो गए है मतलब दिगज देता गुलाम नभी आजाद ने कौंगरेस से आजादी ले दिये कौंगरेस छोड़ते वक्त गुलाम नभी आजाद ने पार्टी सुप्रेमो तोनिया गांधी को एक पत्र लिखा है इसमें आजाद ने कहा आपके राहुल गांधी को उपाद्धेक्ष बनाए जाने के बाद कॉंग्रेस बर्बाद हो गई और चापलूस पार्टी चलाने लगे गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस छोडने का मर्म इन पंक्तियों में बयान कर दिया गुलाम नभी आजाद ने शुकरवार को कॉंग्रेस के सबी पदों और सदस्ता से इस्टीफ़ा देदिया इसके लिए उन्ने पार्टी की अंत्रे मद्यक्ष सुनिया गांधी को इस्टीफ़े की पांच पन्नों वाली चित्खी बेजी है इस्तीफे के इन पांच पंदों में साथ किरदार और चार हाला थें गुलाम नभी आजाद का सबसे सक्त बयान राहूल को लिकर है आजाद ने राहूल गांदी को अपरिपक वनीता बताती हुए ने कॉंगरिस की बरबादी की मुख्य वज्य बताया और अपने कॉंगरिस को लिखे आखरी खत्म में बारी बारी से चापलूस किरदारों और कॉंगरिस की हालत को बयान किया है अपने स्टीफे में गुलाम नभी आजाद ने कहा कि राहूल गांदी ने पार्टी में आंत्रिक लोकतंत्र को पूरी तरह से खत्म कर दिया आजाद ने पत्र में कहा कि बीते कुछ सालों में राहूल गांदी ने सीनियर लीडर को दर किनार कर दिया कॉंगरिस में इन दिनों राहूल गांदी और सोनिया गांदी की दो टीमें काम कर रही है आज़ाद ने सोनिया गांदी को लेकर लिखा है कि बेशक कॉंग्रेस अध्याश के तौर पर आपने यूपिया वन और यूपिया टू के गठन में शांदर काम किया इस सफलता का सबसे बड़ा कारण ये था कि आपने अध्याश के तौर पर बुद्धी मान सलाकारों और वरिष्ट नेताओं के फैसले पर भरोजा किया उन्हें ताकत दी और उनका ख्याल रखा दुर्बाग से राजनीती में राहुल गांदी की एंट्री और खास्तोर पर जब आपने जनवरी 2013 में उन्हें उन्हें पाद्धाश बनाया तब राहुल ने पार्टी में चली आरे सलाके मेकनिजम को तभा कर दिया तबी वरिष्ट और अनुवी निताओं को स्राइट लाइन कर दिया गया और गैर अनुवी चापलूसों का नया ग्रूप बन गया जो पार्टी चलाने लगा आजाद ने काई यूपिय सरकार की अखंड़ता को तभा करने वाला रिमोट कंट्रोल सिस्टम अब कॉंगरेस पर लाग हो गया है आप बस नाम के लिए अध्यक्षपत पर बैठी हैं तभी जरूरी फैसले राहूल गांदी ले रहे हैं उससे भी बत्तर बात यह है कि उनके सुरक्षा कर्मी और पिये तक कॉंगरेस के बारे में फैसले कर रहे हैं आजाद की बात में दम है रहूल गांदी के उपाध्यक्ष बनाए जाने के बार 2014 और 2021 के बीच हुए चुनाओं के दोरान 222 चुनाओी उम्मीदवारों ने कॉंगरेस पार्टी छोड़ी जबकि 177 सांसदों विदायकों ने पार्टी को अल विदा कहा इसके अलावा 2016 और 2020 के बीच जल बदल करने वाले लगबक 45 फीज़दी कॉंगरेस विदायक अकेली बीजेपी में शामिल हो गाए 2014 में डागाबाती पुंदेश्वरी, बीरेन सिंग, जगदंविका पाल, जीके वासन, सत्यपाल महराई ने कॉंगरेस छोड़ी 2015 में जैनती नटराजन, गिरिधर गमांग, अब्दुलगनी वकील, हिमंत विश्वा सर्मा, और 2016 में रीता बहुकुना जोशी, विजे बहुकुना, एन बीरेन सिंग, अजीज जोगी, संधी प्रॉय, पेमा खांडू हरक सिंग रावत, 2017 में नाराणजद तिवारी, शंकर सिंग्वागेला, यश्पाल आर, रवी किशन, बर्खा शुकला, विश्वी जीत राणे, 2018 में अलक्जेंडर लाकू, नातुगेना पेंटन, अश्योप चौगरी, और 2019 में औरुमिला मातूंड कर, मौसम, नूर, अलपेश, ठाकुर, कुपराशंकर सिंग, पनबाका कौंग्रिस और राहुल गांधी की टीम ने इसके कोई सबक नहीं लिया, 2021 में गोविंदास, विजिन थॉमस, ए नवे सियम, बीम सुधीरन, पी सी चाको, अवीजीत मुखरजी, जतिन प्रसाद, सुस्मिता देव, अलेरो, ललतेश तिरपाठी, अमरिंदर सिंग, किर्ती याजाद, मुकुल संग्मा, अदीती सिंग, रवियस माइक, और इस साल कौंग्रिस के वरिश्ट लिनिता गुलाम नभी याजाद खुद, कौंग्रिस परवक्ता जैवी शिरगिल, नरेन रावर, राजु परमार, कपिल सिबल, पंजाब कौंग्रिस के पूरे अद्याद् को पूरे मीडिया के सामने टुकले टुकले कर डाला, कौंग्रिस कोर गूर्प ने ही या द्यादेश चैयार किया था, कैबिनिट और राष्टपती ने इसे मंजूरी दी थी, इस बचकाना हरकत में भारत के प्रधानमंती और राष्टपती के और चित्त को खत्म कर दिया, किसी भी चीज़ से ज़्यादा ये एकलोती हरकत 2014 में यूपिय सरकार की हार की बर्यवज़ थी, 2014 में आपकी और उसके बार राहूल गांदी की लीडर्शिप में कौंग्रिस शर्मात तरीके से दो लोगसभा चुनाव हारी, 2014 से 22 के बीच हुए 49 चुनाव हार गए, राज्यों में गडवननन में उसकी थोड़ी सी भूमिका है, हार के बाद राहूल गांदी ने जुंझलाहट में अद्यक्षप चोड़ दिया, उससे पहले उन्होंने कौंग्रिस वर्किंग कमेटी में हर सीनियर नेता का अपमान किया, जिसने पार्टी के लिए अपनी जि चैर्वी करता रहा है, उन तमाम गत्यविदियों के बीच इस इस्तीफिय ने गुलाम नभी आजाद और उनके कौंग्रिस से साथ रिष्टों पर सवाल खड़ा कर दिया, कियंग ने इसी साल गुलाम नभी आजाद को फद्म भूशों सम्मान से नवाजा था, उसके बाद आजाद और भाजबा के बीच एक नई केमेस्ट्री तलाश की जा रही थी, लगता है अब आजाद हैं, आजाद ही से वे अपने राजने तक फैसले करेंगे, आजाद लगातार चार दशक तक कौंग्रिस वरकिंग कमेटी के सदस रहे, 35 साल तक देश के हर राज और किन सास कौंग्रिस ने आजाद को जम्मू कश्मीर परदेश केमपेंड कमीटी का अध्धश बनाया था, लेकिन आजाद ने अध्धश बनाया जाने के दो घंटे बाद ही पस्ते इस्तिफ़ादी दिया था, आजाद ने कहा था, कि जी मेरा डिमोशन है, 70 साल के आजाद अपनी सि और उनके बीच में गलत फेमिया पैदा कर रहा है, यही बात आजाद को पसंद नहीं आई, इंद्रा गांदी और राजीव गांदी के करीबी रहे, गुलाम नभी आजाद में अचानक कौंग्रिस पार्टी से इस्तिफ़ादे कर सभी को चौंका दिया, तो कौंग्रिस उन गुलाम नभी आजाद में कश्वीर में सबसे बरे चूलिफ गार्टन का निर्मान भी करवाया, गुलाम नभी आजाद एक बेहतरी इंशायर भी है, बोल किलब आजाद है तेरे, बोल जो वाँ अब तक है तेरी, बोल किसद जिन्दा है अब तक, बोल जो कुछ कहना है कह आजाद के आजाद लबों ने कॉंग्रेस की सच्चाइ सबके मिला दिये अब सवाल कॉंग्रेस और उन गांधी के चापलूस नेताओं का है जो कॉंग्रेस को लगा तक रसातल में ली जा रहें स्वाज यह भी है क्या कॉंग्रेस धीरे धीरे खत्म हो जाएगी या फिर अपना दम दिखाएगी आज बस इतना ही देख तरेगी दखन निवस नमस्कार चूस थे बस तो बे थे बस्ट फ़र मिशन स्कॉल 744-077-111 रबिन्दनाथ तगोर अनिवस्टी प्योनियर्स इंस्किल देवल्पम्न विछ फोकस उप्रेटिं इंस्किल रेडी प्रफेशनल्स जोन इंडियास प्रेमियर्स्किल बेस्टी रबिन्दनाथ तगोर अनिवस्टी आप देख रहे हैं दखल्यू